Hello Dosto, मेरा नाम है चेतन और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल chetan Narrates पर। और आज हम नैरेट करेंगे The Abandoned Prince के एपिसोड नंबर 90 को। तो अगर तुम्हें वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आ जाती है तो वीडियो को एक लाइक कर देना। तो चलो अभी जल्दी से नरेशन को शुरू करते हैं। एपिसोड के शुरुआत में जियो सोच रहा होता है कि जब वो स्ट्रॉन्ग एनिमीज के खिलाफ लड़ रहा था उसे तभी समझ में आ गया था कि वो अभी भी बहुत ही ज़्यादा लैग करता है और अभी भी उसे बहुत ही आगे जाना है और स्ट्रॉन्ग बनने के लिए उसे पहले अपने फाउंडेशन को मजबूत करना पड़ेगा। यहाँ पर हम देखते हैं कि गोवंग आकर समाचाक पर पड़ा था। गोवंग समाचाक को कहता है कि क्या तुम ठीक हो? तभी चियोन वहाँ पर आकर गोवांग को उठाता है और पूछता है कि क्या वो ठीक है? तो गोवांग कहता है कि हाँ मैं ठीक हूँ। गोवांग आगे कहता है कि उसने जैसा एक्सपेक्ट किया था वो चारों मिलकर भी उसके सामने टिक नहीं पाए। चियोन कहता है कि मुझे तो अभी और भी दूर जाना है जब तक मैं एनलाइटमेंट को हासिल नहीं कर लेता। गोवांग एंड सामाचाक पूछते हैं कि क्या एनलाइटमेंट? तो चियोन कहता है कि वो हर रात को मेडिटेट करते हुए एनलाइटमेंट को हासिल करने की कोशिश कर रहा है पर अभी तक उसे नहीं मिली है। तभी वहाँ पर एल्डर हुआन चियोन के लिए एक मैसेज लेकर आते हैं जो कि हुबेई प्रोविंस के फैंटम क्लान से आई है। चियोन कहता है हुबेई प्रोविंस, क्या वहाँ पर कुछ हुआ है? तो हुआन बताते हैं कि उन्होंने जो स्पेशल टीम भेजी थी डिवाइन डॉक्टर को ढूंढने के लिए, कहा जा रहा है कि वो एबंडन स्वॉर्ड वैली में गायब हो गई है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है 10 दिन पहले, जब वो चारों एक ओल्ड मैन से बात कर रहे होते हैं। वो बताते हैं कि अगर तुम इस जंगल से होते हुए जाओगे तो तुम इस वैली के अपर रीजन में पहुंच जाओगे। और इस इन्फॉर्मेशन के लिए बाइक उन्हें thanks कहता है, पर ओल्ड मैन कहते हैं कि मुझे thanks कहने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने कुछ नहीं, बस तुम लोगों को मौत का रास्ता दिखाया है। मैं तुम्हें फिर से कह रहा हूँ, उस वैली में एक फॉगी डे में जाना बस तुम्हारे डेथ के परसेंटेज को बढ़ाता है। और वो ओल्ड मैन फिर अंदर चले जाते हैं और ये चारों भी आगे बढ़ते हैं। और वो जैसे ही आगे जाते हैं उन्हें एक बोर्ड मिलती है जिसमें लिखा था कि एबंडन स्वॉर्ड वैली में जाना फॉरबिडन है, पर फिर भी वो सभी आगे बढ़ते हैं। और एल्डर योन सोच रही थी कि वो जंगल के जितने अंदर जाती जा रही है उन्हें सोर्स की क्राइंग और भी ज़्यादा सुनाई दे रही है, तो क्या उन्हें इसे फॉलो करना चाहिए? फिर वो सबको कहती हैं कि अब से वो लीड करेंगी और सब उनके पीछे पीछे आगे बढ़ने लगते हैं। पर वो जैसे थोड़ा और आगे जाते हैं वो सभी कुछ देखकर बहुत ही ज़्यादा हैरान हो गए थे। और उसके बाद ह्योन ने अपना स्वॉर्ड भी निकालकर हमला किया था। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है 20 दिन बाद। हम लोग येलो रिवर के पास मून, हियोबोंग, चियोन एंड डानुहा को देखते हैं। हियोबोंग एंड मून तो येलो रिवर को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए थे, पर डानुहा यहाँ पर निराश था और सोच रहा था कि मैं बिलीव ही नहीं कर पा रहा एल्डर बनने के बाद मुझे जो पहला काम दिया गया है वो एक गाइड बनने का है। पर सोचने पर यह सेंस बनाती भी है, अगर मैं नहीं आता तो मेरे जगह पर खुद ग्रैंड गार्डियन आते।
डानुआ फिर चियोन को कहते हैं कि इस येलो रिवर को क्रॉस करने के बाद हम लोग ऑर्थोडॉक्स सेट के टेरिटरी में पहुंच जाएंगे और अभी चियोन को भी कोई पहचान नहीं पाएगा क्योंकि चियोन ने अभी एक ह्यूमन मास्क पहना हुआ है, पर ये फिर भी काफ़ी डेंजरियस हो सकता है, तो चियोन को पहले से केयरफुल रहना पड़ेगा। उसके बाद नीचे बहुत सारे बोट्स दिखती हैं जिससे कि वो रिवर को क्रॉस करेंगे, पर उन्हें जल्दी करनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर भीड़ ज़्यादा है। उसके बाद चारों बोट से नदी को क्रॉस करने लग जाते हैं। योबोंग कहता है कि यह उसका पहली बार है बोट पर, और मून भी कहती है कि उसका भी। मून फिर कहती है कि साथ सिक्स सोर्स के बाकियों को बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा होगा क्योंकि वो उनके साथ यहाँ पर नहीं आ पाए। पर ह्योबोंग कहता है कि वो इसमें कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि वो सब यहाँ पर सीक्रेटली आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि अगर गोवंग यहाँ पर उनके साथ आया होता तो वो डेफिनेटली सबका अटेंशन अपने ऊपर खींचता। मून कहती है कि हाँ तुम सही कह रहे हो, पर वो ये भी कहती है कि जब उसने लास्ट टाइम गोवांग को देखा था वो काफ़ी एंग्शियस लग रहा था, क्या वो बाइक को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंता कर रहा है? ह्योबोंग कहता है कि तुम बिल्कुल क्लूलेस हो मून, पर मून समझ नहीं पाती है कि आखिर वो क्या कह रहा है। तो ह्योबोंग कहता है कि उसे इसके बारे में जल्दी ही पता चल जाएगा। डानुआ यहाँ पर बैठे बैठे सोच रहा होता है कि ये दोनों कितने नाइफ हैं, पर उसे एक बात बड़ी अजीब लग रही है, चाहे वो कितनी बाहरी क्यों ना देख ले। उसे समझ में बिल्कुल भी नहीं आ रहा है कि आखिर ह्योबोंग को पैलेस गार्ड्स के लीडर होजन के असिस्टेंट बनाया क्यों गया है, क्योंकि इसका मतलब है कि उसकी रैंक सिक्स और से ऊपर है और उसके लेवल के हिसाब से वो वीक तो नहीं पर वो बाकियों से नीचे आता है। और क्योंकि लॉर्ड चियोन हमेशा सबको उनके स्किल के हिसाब से पोस्ट देते हैं तो उसे समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर ह्योबोंग को इतनी बड़ी पोस्ट क्यों दी गई है। पर उसे यह तो मानना पड़ेगा कि ह्योबोंग बहुत ही ज़्यादा लॉयल है, क्योंकि वो पिछले दस दिनों से पूरे दिल से चियोन का सेवा कर रहा है। डानुआ फिर मून के बारे में सोच रहा होता है कि लीडर मून उसने एक मास्क पहने रखा है, पर उसे यह बात पता है कि उसकी खूबसूरती का कोई मैच नहीं है। और बस इतना ही नहीं, सिक्स वर्ड में से उसके मार्शल स्किल सेकंड पर आती है। पर जिसने डानुआ को सबसे ज़्यादा सरप्राइज किया है वो और कोई नहीं बल्कि चियोन है, सेकंड हेवनली डीमन पूरे कल्ट के हिस्ट्री में। आखिर किसने सोचा था कि महज कोई बीस साल का आधे सिक्स मैन क्लान को डिसबैंड कर चुका होगा और उनके कल्ट को दो बार बचा भी चुका है। और वो इतना तो श्योर है कि चियोन उससे तो ज़्यादा पावरफुल है। उसे इस अपॉर्चुनिटी में चियोन के मार्शल पावर्स को खुद ही अपने आंखों से देखना पड़ेगा। उसके बाद फिर रिवर को क्रॉस करने के बाद चियोन की टीम हुए लैंड में आगे बढ़ना शुरू करती है घोड़ों का इस्तेमाल करके, और वह बिना रुके लगातार पाँच दिन आगे बढ़ते हैं। बस अपने घोड़ों को आगे पीछे कर रहे थे ताकि कोई उन्हें सही से टारगेट ना कर पाए। और thanks to डानहुआ, जो कि ह्यूनान के नॉर्थ ईस्ट ब्रांच में मैनेजर रह चुका है, उसके मदद से वो बिना किसी मेजर प्रॉब्लम के यहाँ पर बढ़ते आ रहे हैं और अब वो एबंडन स्वॉर्ड वैली के आसपास पहुँच चुके हैं। पर तभी मौसम ऐसा होने लगता है कि बारिश यहाँ पर बहुत ही ज़ोरों से होने वाली है।
तो ह्योबोंग कहता है कि पास ही में ही एक होटल है, तो उन्हें वहीं पर ही जाकर ठहरना चाहिए। दानवा भी चियोन को कहता है कि लॉर्ड आज के लिए हमें यहाँ पर ही रेस्ट करना चाहिए, हम लोग कल सुबह सुबह यहाँ से निकल जाएंगे। डानवा फिर सामने बड़े बड़े पहाड़ों को देख रहा था जिनके बीच में ही कहीं पर एबंडन स्वॉर्ड वैली है। पर डानवा सोच रहा था कि एल्डर रियोन, बाइक और सांगवा जिनके पास इतनी मार्शल स्किल तो है जिससे कि कोई उन्हें इजीली हरा नहीं सकता है, और अब बस वो होप कर रहा है जैसे कि वो सभी सेफ हो। उसके बाद सभी होटल में जाते हैं जिसका नाम है गोल्डन एप्पल। पर अंदर आते डानवा का चेहरा पूरा शौक में रह गया था क्योंकि वो यहाँ पर आते हुए पूरी कोशिश कर रहे थे जैसे वो ऑर्थोडॉक्स सेट के सभी मार्शल आर्टिस्टों को अवॉइड करे, जो करने में वो अभी तक सफल भी रहे थे। पर यहाँ पर तो अभी अंदर उडेंग सेट के टाओइस्ट बैठे हुए हैं और यहाँ पर ये एपिसोड खत्म हो जाती है।